असलाम अलेकूम आज हम बनाने आलू की बुजिया आलू की बुजिया बनाने के लिए हमें जिन चीजों की जरूरत है आलू लिए एक पाउ इन्हें मैंने चील के काट के धो के पानी में भिगो दिया है मैंने इन्हें बारिक बारिक स्लाइस में काटा है और लेंगे वन फोर कप प्याद लिया एक स्माल साइस का जिसको मैंने बारी बार एक स्लाइस में काट लिया अधर लेसन पेस्ट लिया वन टी स्पून टुमाटर पेस्ट लिया वन फूर कप नमक लिया वन टी स्पून सूर्फ में पौडर लिया हाफ टी स्पून कुटे विलाल मिश लिया हाफ morph ये मुट्रमा करको कुछे Gy isn't goods भृषी करक्ति हलती पौडल लिए fil घरती हाफक टी स்पून धनिया भृषी पॉषपून जीरा पॉडल लिए य सॉन जीरे Key लिए 44 टी स्पून गरम मसाला पॉडल लिए 14 टी Σ्पून 2 मैने हरी मिर्चे जिनको मैंने स्लाइस में काट लिया हरा दनिया लेंगे टू टेबल स्पून आलो के बज़ा बनाने के लिए हम एक पतीली लेंगे मीटेम फ्लेम मैंने आउन कर लिए इसमें एड़ करेंगे सबसे पहले आइल को हम हरका सा गरम कर लेंगे और गरम हो गया अब इसमें एड़ करेंगे प्यास और प्यास को हम लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे प्यास को लाइट गोल्डन कलर आगया अब इसमें एड़ करेंगे अद्रक लैसन पेस्ट और इसे हम एक मिन तक फ्राई कर लेंगे अब इसमें एड़ करेंगे टमाटर पेस्ट, मिक्स करेंगे और इसको हम एक मिन तक भूल लेंगे मसाले को मैंने एक मिन भूल लेंगे, अब इसमें एड़ करेंगे अलू मिक्स करेंगे अब इसमें एड़ करेंगे नमक सुर्ख मिश पौडर कुटी होई लाल मिर्ज हल्दी पौडर धनिया पौडर जीरा पौडर मिक्स करेंगे और अब हम इसे 2-3 मिन तक भून लेंगे इसको मैंने भून लिया अब हम इसे कवर कर देंगे और फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसे 15 मिन तक पकने देंगे बीट बीट में हम चम्मच चलाते रहेंगे 15 मिन हो गए अब हम कवर कोलेंगे मिक्स करेंगे अब इसमें एड़ करेंगे करम मसाला पौडर हले मेर्ज अब हम इसे cover कर देंगे और इसे 2 मिट हम दम पे रख देंगे दम पे रक देंगे 2 मिट हो गएंप हम cover खूलेंगे अब इसमें add करेंगे हराधनिया mix करेंगे अलो के भुजया हमारी तयारा flame को off कर देंगे और इसे dish out करेंगे आलो के पुजिया हमारी त्यार है अगर आप इसकी पिक्चर में से शेयर करना चाते हैं तो इंस्ट्रागाम पे कर सकते हैं अगर आप को या आलो के पुजिया की रैसेपी मेरी अच्छी लगया हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें फ्रेंड और फैमली के साथ शेयर करें और मेरी चानल को सबस्क्राइब करना साथ में बल आइकान के बटन को प्रेस करना मत पूले क्योंकि इस से आना वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगा अल्ला हाफीज